नमस्कार मैं मुनी रामने ताम स्वागत करता हूँ फिर एक नहीं जानकारी वीडियो में आज का इस वीडियो में हम देखेंगे बस्तर यूनिवर्सिटी या सहीद मैंद्र करमा विस्त विद्याले का ओनलाइन एडमिसन पर्म हम कैसे बर्शकते हैं अपने मोबाइल में गर से बाइश्ट्प आपको इस वीडियो में समझान का प्रियास करूँगा वीडियो में लगातार बने रही है अगर वीडियो में नयों तो logistics को भी लुदियो फिर सक्राइब कर लेजिए और मोब्ये चाम आनेक बाद बही ब्रॉजर उपन कर लीजिए अगर आप मोबे ल से एक interface open हो जाएगा sorry link open हो जाएगा उस पर क्लिक कर लिए इसका मेंड लिंक आपको description में दे दूँगा आप देख सकते हैं इस तरह से link है उस link पर simply click कर लिए क्लिक करने के बाद इस तरह से open हो जाएगा आप देख सकते हैं सावने front page पर है admission page number one sorry UG admission page PZ आप simply admission page PZ पर simply click कर लिजे अगर आप UG क्लिक करना चाहते हैं तो इधर click करेंगे और पीजी कर रहे हैं तो right side में click कर लेंगे आप इतर वीडियोस भी देख सकते हो कैसे online करना इसके लिए वीडियोस भी चनल में available है simply admission page UG और PG का जो online process है maximum same same है बट थोड़ा साथी presence होता है लेकिन इस वीडियोस में हम PG का करेंगे simply PG पर click करने के बाद इस तरह का interface open हो जाएगा उसके बाद simply नीचे स्क्रॉल कर लिजे जी हां दोस्तों नीचे स्क्रॉल कर लिजे उसके बाद इस तरह का आड़ी डाल दीजे रोल नमबर डाल दीजे एक्जाम इन्रोल्मेंट नमबर डाल दीजे पासिंगिर डाल दीजे और नेम अप एक्जामिनेशन उस तब कुर्ण डालकर सिंपली process पर क्लिक कर लिए अमने नहीं किये हैं तो सिंपली नो पर क्लिक कर लते हैं उसके बाद देखे इस तरह से कि क현를 के बाद यहां पर अहिक्त ओनर निर्देश यहां पर लिंक जेंडर काटेग्री अवर इसको इची तरह से प्लak करें क्योंकि encara ची करें कि बाद में एड़िट नहीं होगा उसके बाद सिंपली यूजी पर select करें यूजी पर select करें करें जो बाद select any course अब जिसे भी कूर्स में registration करना चाहते हैं उसका इसमें क्लिक कर लिए example के लिए मैं में economics कर लेता हूं में का जितने भी subject होंगे सभी का इसमे लिस्ट आएंगे अच्छी तरह से मार्क शीट के अनुसार पिलप करेंगे कोई भी गलती ना करें धीमी गलती से करें step by step clearly करें तो इस तरह से आप बर सकते हैं उसके बाद name इंटर करने के बाद select gender इसमें अपना gender select कर लेंगे जो भी है आपका male female या transgender जो भी इसमें select कर लिजिए उसके बाद category select कर लिजिए select student category ST SC OBC आप जो भी है मैं ST से हूं simply मैं ST पर क्लिक कर लाता हूं उसके बाद date of birth इसमें इंटर कर लेंगे आपका date of birth इसमें इंटर कर लिजिए जैसे आप send OTP पर किल्क करेंगे आपकी mobile में OTP सब्सक्राइब को इसमें इंटर कर लेजिए सिसके स्पर किलिक करेंगए तो इसके बाद community इंटरफेस उपन हो जाएगा यहां पर दीख सकते हैं डेहर मुनिराम एपलिकेशन रेक्वेस्ट लोग इन इडी इसमें लोग इन आइडी सुझ कर रहा होगा जिसके आप दीख सकते हैं उसके बाद सिंप्ली यहां से लोग इन कर सकते हो लोग इन करने के लिए दो पेज़ इंटर करने के बाद सिंप्ली उसके बाद आया मैं रोबर्ट पर सिंप्ली किलिक कर लिजी उस पर किलिक करने के बाद सिंप्ली साइन अप पर किलिक कर लिजी तो इस तरह से सही का मार्क होगा उसके बाद सिंप्ली साइन अप पर किलिक कर लिजी उस पर किलिक करने के आ चुका है दोस्तों यहां पर payment करना है आपको 75 रुप्या 75 रुप्या का payment करना है तब आपका रजिस्टर से सच्पुली होगा उसके बाद आगे का process चालू होगा payment process आप netbank के तुरू कर सकते हैं debit card से भी कर सकते हैं payment का process में आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि security reason है इसलिए simply process पर क्लिक करने के बाद payment और इस तरह का interface open हो जाएगा उसके बाद अपना नाम अगर एडिट कर सकते हो इसमें उसके बाद देखिए उसके बाद simply यहां पर आने के बाद आपका जो religion select करना होगा आप किस religion से है हिंदू मिशलिम जो भी है इंदू पर select करने का country select कर लिजे क्या आप अलप संक्या समूदाय से हैं हैं तो yes पर click किजे नहीं तो no पर click कर लिजे उसके बाद नागरिक्ता इंडिया उसके बाद state select कर लिजे 36 गड़ उसके बाद जिल्ला select किजे कुंडागाउं आपका जो भी जिल्ला है district वो select कर लिजे एंग्जांपल के लिए मैं कुंडागाउं select कर लेता हूं उसके बाद आवे दक क्या हुद पूरो सईनिक हैं है तो yes किजे 9 है तो no पर click कर ल करेंगे तो आवे दक काई सटाइप पता दिखेंट करना अबकर करें प्लैंड मार्क प्लैट नंबर मंकान नंबर और उसके बाद पोस्ट आउपी आउपिस पिन कोड़ नमबर तसील ब्लक डिश्ट और पिन कोड इसमें select करना है उसके बाद parents mobile नंबर भी दे देना है इस इसतर सेलेक्ट करने के बाद आप निचे देखेंगे, कि आपका पत्रवेवरणप पता सेम है तो simply केपचा पर पिलब कर लिजे, अब जो केपचा है उसपे सेलेक्ट कर लिजे, अगर आपका इस्साहिब पता और पत्र हेखविवरणप सही है । укas इस पर सिलेक्ट करेंगे तो आटमेटिक आजाएगा उसके बाद यहाँ पर गार्डियंस नंबर देदीजिए किसी का भी मॉबैल नंबर इसमें इंटर कर लिजिए अब इदक का आदार नंबर इसमें इंटर कर लिजिए क्योंकि वह इंपोर्टेंट है उसके बाद इमेल आ दॉकुमेंट जो अपडेट क्या जाएगा उपडेट ओने के बाद यहाँ पर आपका फोटो एंड सिगनेचर अपडेट करना है अपलोड करने के लिए सिंपली आप देखेंगे चूज पाइल पर किलिक कर लेगे यहाँ पर आपको देखेंगे के बी और एमबी का भी सु इस पाइल पर किलिक कर लिए उसके बाद उसमें भी इमेज सेलेक्ट कर लिए जो भी है आपका सिगनेचर उसके अपलोड कर दीजिए अपलोड करने बाद सेव पर किलिक कर लिए जैसे आप सेव पर किलिक करेंगे इस तरह का पिर से इंटरफेज पर कर दीजिए उसके बा मैं इस पर limit लेता हून है और युज्य पर किलिक करने के बाद यहां पर है कि आपका दो जिए तो इसमें आपना रॉल नंबर इंटर कर लीजिए कर लिजिए decompos इसके बाद right side में देखेंगे name of institute enter कर लीजे इसमें आप जिस भी institute में आप डिगरी प्राप्त की हैं उस institute का इसमें नाम लिखेंगे example के लिए मैं गोट गुंदादूर college कुंडागा उस तरह से लिखने के बाद उसके बाद subject लप करेंगे जो भी आपका subject होगा उसके बाद subject लप करने के बाद नीचे scroll करके आप simply enrollment number लिखेंगे पास का लिखेंगे उसके बाद simply उसके बाद टोटल mark लिखेंगे उसके बाद नीचे division में भी अपना जो भी है division उस वह सेलेक्ट करके simply add to save पर click कर लिजे एड to save पर click करने के बाद उसके बाद अपना जो भी है qualification वह successfully add किया जाएगा उसके बाद नीचे scroll करेंगे तो आप देख सकते हैं अपना जो qualification वह एड किया गया है उसके बाद simply next पर click करने के बाद यहाँ पर फिर से qualification एड करना है जो कि कक्चा 10 वीका यहाँ पर देख सकते हैं कुछ information है आप subject को sort में भी लिख सकते हैं उसके बाद कच्छा 10 वीका इसमें कुछ information aid करना है तो यहाँ पर टाइप आप examination application ट्याइट यहाँ कर सकते हैं तो मैं TENT का कर रहा हूं तो मैं TENT का click करने पाद इसमें stream जो कि TENT में तो फिर्टीनिन होता सीपले 2 पर एक वार्ट긴 कर लेजे उसके बाद को कीतना यह अर्सका था वाट पर एसके बाद आपका जो भी वोड है वह लिग लीजै मैसी उसके बाद पासिंग ते अपना रोल नंबर इंटर कर लेजे जो कि तो हैं कि आप देख सकते हैं, इस तरह से सॉट में it को इसमें सबजेक्ट को इसमें इंटर कर लिजए जो भी आपका सबजेक्ट इयुआ है उसे तुर मैं सॉट में लिग लिजिए अगा ali अग ऊसके बाद इंडूल्मेंन्ट जो कि आपके मार्क शुल में होगा होb इंटर्लमेंट इसमें इंटर कर लीजे, उसके बाद Results Pass उस पर किलिक कर लिजे, उसके बाद Mark जो भी आपका Parcentage होगा वो calculate कर लेगा, इसलिए Mark उसके बाद आपका Division कर लिजे, उसके बाद यहाँ पर Total Mark लिख लिजे, उसके बाद simply आपको automatically आपका percentage आ जाएगा उसके बाद add to save पर click कर लेज़े उसके बाद simply add to save पर click करने के बाद refresh होगा उसके बाद simply successfully update किया जाएगा उसको भी upload update हो जाएगा उसके बाद दीख सकते हैं सकसेच पुली अपना add हो चुका है उसके बाद simply आप नीचे scroll करेंगे और nest पर click करेंगे जैसे आप nest पर click करेंगे फिर से किस तरह का प्यूटिक nest interface open हो जाएगा तो देख सकते हैं course program college subject selection करना है यह आपका एक important page होता है आप यहाँ पर step by step videos को देखेंगे उसके बाद example के लिए मैं add institute पर click करके कोई भी college आप लोगों को select करके आपको दिखाता ह हूँ तो example के लिए मैं एक college select किया हूँ जो कि got काक्ति आई पीजी college जगदलपूर उसके बाद add institute पर click करके simply save पर click करेंगे उसके बाद save होने के बाद simply nest पर click करेंगे जैसे nest पर click करेंगे तो फिर से किस तरह कर नेस्ट इंटरफेस open हो जाएगा sorry मीत्रों मैं आप लोगों simply our college add कर लेता हूँ जिसकी कुणडा गांगा college add करके आपको दिखाता हूँ add institute पर click करके simply group पर click करके simply save पर click करेंगे तो आपका college add हो जाएगा जी हाँ दोस्तो add institute पर click किजे उसके बाद group पर click कर लिजे उसके बाद save पर click कर लिजे वो आटमेटिक save हो जाएगा तो इस तरह से आप सेव कर सकते हैं, फिर से और एक college को मैं add करके आपको देखाता हूं, simply add institute पर click कर लिजे, उसके बाद college select कर लिजे, तो मैं college select कर लिया, वह तोड़ा से wait कीजे, और उसके बाद institute आने के बाद, तो देखिए मैं institute add कर चुका हूं, और उसके बाद subject आ जाएग तो आपका subject add हो जाएगा, sorry college add हो जाएगा, देखिए update हो चुका है, मैं select क्या हूं, तीन college आप देख सकते हैं, जगदलपूर, कुंडगाउं और कांकेर, मैं तीन हों college को select है, उसके बाद simply, next पर click क्या तो उसके बाद देख सकते हैं, यहां पर कुछ, waiting list में जो आपका ना कर लिज्येख, अगर आपके पास है, तो simply as पर click किजिए नहीं है, तो no पर click किजिए, उसके बाद यहांपर डॉकमेंट अप्लोड करना है, तो यहां पर आप चाहे तो upload कर सकते हैं, यहां नहीं भी कर सकते हैं, यहां पर इसका कोई ज़रूरत नहीं अप्डेट करने का तो यहां पर देख सकते हो उसके बाद simply देखिए इसको पढ़ लीज़े उस बाद simply next पर क्लिक कर लिज़े जैसे आप next पर क्लिक करेंगे आपका पूरा इसमें detail जो की so होगा आपका देखिए added भी कर सकते हैं इसमें कई आइसे जिने एडिड भी कर सकते हैं और कें यहां इसे चीजेश जिने इसमें इसमें आप देख सकते हैं जितने भी college किये थे उसके बाद यहां पर देख सकते हैं document भी upload होचुका है जो की जैसे अंड सिग्नेशर उसके बाद यहां पर नेष्ट एक पर कोच्छ, आप सिंपली कर लीजे लिएख, इस तरह से आप सिंपली केपचश पर किलिका लेजे लिएजी तो मेरा सकसच पली आवेदन वह चुका है, उसके बाद simply आप देखेंगे print receipt पर क्लिक कर लिजे और इसे भी आप print कर लिजे या इसे pdf के रूप में save कर लिजे उसके बाद simply आप देखेंगे print का option है या इस पर क्लिक करके आप उसे pdf के रूप में download कर सकते हो या किसी भी computer center म simply आप उसे print कर सकते हो, इस तरह से आप गर बैटे सरल और आसन तरीका से online कर सकते हो, अगर आप mobile में करेंगे तो आपको तोड़ा बहुत दिकत होगा, बट इस वीडियो को पीरस एक बार दिखेंगे, अगर कोई भी problem है तो आप मुझे comment भी कर सकते हैं, मैं आपका reply आवश का जो भी print receipt है उसे PDF कर रुप में सेव किजिए, उसके बाद उसे print किजिए, आप इस तरह से online कर सकते हो, अगर बैटे सरल और आसन तरीका से वीडियो चलाएगा तो पुलिस हमारे YouTube चैनल को subscribe कर लीजिए, और इस वीडियो को आप किसी भी online center से, अगर आपके पास print आ रहे कर देंगा कर देंगा कर देंगा